Hi friends, I am doctor Sneh Desai. दोस्तों, ये जो सबकॉन्शियस माइंड के पावर्स हैं, ये पावर्स जब आप जाने, ज्यादातर लोग ये सोचकर जिंदगी जीते हैं कि मेरी जिंदगी में जो भी हो रहा है उसकी वजह कहीं बाहर है। But I tell you, actually आपकी जिंदगी में जो भी हो रहा है उसकी वजह कहीं बाहर नहीं, उसकी वजह आपके अंदर है। क्योंकि भगवान जो है उनकी डिक्शनरी में सिर्फ एक ही शब्द लिखा है और वो एक शब्द है तथास्तु। तथास्तु का मतलब होता है आपकी इच्छा पूरी होगी। जैसे कि आप जो कुछ भी सोचेंगे, जो कुछ भी बोलेंगे, उस पर भगवान सिर्फ तथास्तु करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आप सोचते हैं कि आपका भविष्य बहुत ही अच्छा है, तो भगवान क्या कहेंगे? तथास्तु। या फिर आप सोच रहे हैं कि मेरा भविष्य बहुत ही बुरा है, तो भी भगवान कहेंगे तथास्तु। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि एक बहन सोच रहे हैं कि मेरी जिंदगी बहुत ही सुंदर है, तो भगवान कहेंगे तथास्तु। दूसरे बहन सोच रहे कि मेरी जिंदगी में काफी सारे प्रॉब्लम्स है, भगवान कहेंगे तथास्तु। तो डिसाइड करो किस पर यह तथास्तु चाहिए। दोस्तों, आप जो कुछ भी सोचेंगे, जो कुछ भी बोलेंगे, उस पर भगवान तो सिर्फ तथास्तु करेंगे और आपकी जिंदगी में वो चीजें होना शुरू हो जाएगी। और इसलिए अब तो सोचने से भी पहले सोचना पड़ेगा कि क्या सोचना, वरना कब तथास्तु हो जाएगा और कब वो आपकी जिंदगी में हो जाएगा और रियलिटी, अब मैनिफेस्टेशन, वो शायद आपको पता भी नहीं चलेगा। और इसलिए इस बात का जरूर ध्यान रखा जाए। तो आपको जब आज ये एक अंडरस्टैंडिंग मिल रही है, एक समझ मिल रही है कि आपकी जिंदगी में जो भी हो रहा है वो आपकी वजह से हो रहा है, तो अभी तक जो हुआ है अगर वो आपको पसंद नहीं, तो आगे जो होने वाला है वो तो अभी भी आपके हाथ में है। जरूर आप उसे बदल सकते हैं। सिर्फ अपने विचारों को और शब्दों को भी आप बदल दे तो भी आपकी जिंदगी में काफी बदलाव आना शुरू हो जाएंगे। तो पॉजिटिव सोचे, पॉजिटिव बोले। मगर जब ये पॉजिटिव बोलने की बात है तो पॉजिटिव सोच और पॉजिटिव शब्द आपको तब मिलेंगे जब आप पॉजिटिव चीजों को पढ़ेंगे। तो आप कभी भी कोई भी सेल्फ डेवलपमेंट के ऊपर किताबें पढ़े, सेल्फ लर्निंग के ऊपर किताबें पढ़े या फिर मोटिवेशन के ऊपर किताबें पढ़े, और उसके द्वारा आप जब पॉजिटिविटी को अंदर डालेंगे तो पॉजिटिविटी आपके अंदर से बाहर निकलेगी। लेकिन जब मैं लोगों को मोटिवेट करता हूं कि अच्छी अच्छी किताबें पढ़िए, तब काफी लोग मुझे you know कहते हैं, सर ये किताब तो बहुत महंगी होती है, या फिर बोले सिर्फ 200 पेज की किताब है और उसके 200 रुपए है। बट इन दैट केस मैं इतना ही कहूंगा, एक लेखक, एक ऑथर, उन्होंने कितने साल के अनुभव के बाद एक किताब लिखी होगी? पांच साल, दस साल, मे बी पंद्रह साल। अब अगर वो दस साल के कोई एक सब्जेक्ट के अनुभव के बाद उसके ऊपर एक किताब लिखे है और वो किताब 200 पेज की है, जिसको पढ़ने में आपको शायद सात दिन जाएंगे और जिसके आप 200 रुपए खर्च करेंगे। अभी आप मुझे ये बताइए कि अगर आपको 200 रुपए खर्च करके और सात दिन की मेहनत से दस साल का अनुभव मिले तो ये सौदा कैसा रहेगा? माय डियर फ्रेंड्स, समझना तो बहुत ही सिंपल है। वो ऑथर ने कितने साल के एक्सपीरियंस के बाद वो नॉलेज उस किताब में दिया है, अपने पूरे दस साल का निचोड़ उसमें दिया है। और हमेशा याद रखिएगा, जो अपने अनुभवों से सीखता है वो तो हार्ड वर्कर है, मगर स्मार्ट वर्कर वो है जो दूसरों के अनुभवों से सीखता है। और दूसरों के अनुभवों से तभी सीखा जा सकता है जब आप दूसरों को सुने, जैसे कि आज आप मेरा ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, या फिर आप उनकी किताबों को पढ़े, तो जरूर आपको घर बैठे बैठे सालों का एक्सपीरियंस मिल सकता है और जो तुरंत आपकी प्रोग्रेस करवाना शुरू करेगा। आज मेरे घर पे लाखों रुपए की किताबें हैं और हजारों रुपए की किताबें हर महीने आज भी मैं खरीदता हूं और पढ़ता हूं। तो आप भी पढ़ते रहिए। मेरी भी काफी सारी किताबें हैं जो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। आप चाहे तो इसी की टॉपिक के रेफरेंस में काफी सारी और किताबें भी आपको मार्केट में मिल सकती है जो आप ढूंढ कर पढ़े कि जिसके द्वारा आपका प्रोग्रेस होते रहेगा।